अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक है जी प्लांक्स एजम्पशन, ठीक है। ये एज अ शॉर्ट क्वेश्चन है और इसमें हम देखेंगे कि जो रेडिएशन वाली वेव कर्व हमें मिली थी टेम्परेचर के हिसाब से, वो इस तरह से क्यों थी, क्यों रेडिएशन जो है वो सबको सेम एनर्जी नहीं मिलती और सारी जो है वो सेम इंटेंसिटी के साथ क्यों नहीं निकलती। तो ये सारा कुछ जो है वो प्लांक ने एज्यूम किया और हमें बताया कि किस तरह से जो है वो रेडिएशन निकलती हैं और उनकी किस तरह कौन सी वेव वेव थ्योरी जो है वो इनको एक्सप्लेन करती हैं। तो कहते हैं electromagnetic wave theory of radiation can not explain the energy distribution along the intensity wavelength curve. जो हमारे पास पुरानी थ्योरी थी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव थ्योरी, वो इन इस आ, सारी वेव को एक्सप्लेन नहीं कर पाई, वो उसमें फेल हो गई। तो जब इसको एक्सप्लेन किया गया, वो सबसे पहले एक्सप्लेन किया जी प्लांक्स ने, तो successful attempt to explain the shape of energy distribution curves gave rise to a new and non classical view of electromagnetic radiations. 1900 में जाके मैक्स प्लांक ने जो है वो फाउंड किया, एक मैथमेटिकल मॉडल फाउंड किया, बनाया, resulting in an equation that describe the shape of observed curves exactly. Planck ने सबसे पहले जो है वो एक्सप्लेन किया कि ये जो कर्व्स हैं वो इस तरह की क्यों बनती हैं और उन्होंने एक मैथमेटिकल मॉडल पेश किया जिसके मुताबिक हमें पता चल जाता है कि ये जो वेव्स हैं वो किस तरह से और किस किस रेडिएशन से निकल रही हैं, किस किस फ्रीक्वेंसी पे कितनी कितनी एनर्जी वाली रेडिएशन जो है वो निकलेंगी। तो कहते हैं he suggested that energy is radiated और absorbed in discrete packets called quanta rather than a continuous wave. कहते हैं एनर्जी जो होती है वो कंटिन्यूस नहीं होती, एक कंटिन्यूस वेव की तरह एनर्जी जो है वो डिस्ट्रीब्यूट नहीं होती, बल्कि एनर्जी जो है वो पैकेट्स की फॉर्म में कंसिस्ट करती है। कुछ पैकेट्स बड़े होते हैं, कुछ पैकेट्स जो हैं वो छोटे होते हैं। जो पैकेट छोटे होंगे उनकी एनर्जी कम होगी, जिन पैकेट्स की अमाउंट ज़्यादा है, साइज़ बड़ा है, वो ज़्यादा एनर्जी के पैकेट्स होंगे। तो कहते हैं he suggested that energy is radiated और एब्जॉर्ब इन डिस्क्रीट पैकेट्स, और इसको उसने नाम दिया क्वांटा का, ठीक है। Each quantum is associated with radiation of a single frequency. The energy E of each quantum is proportional to the frequency. उस एनर्जी के पैकेट को उसने क्वांटा का नाम दिया, ठीक है। और वो कहते हैं उस हर क्वांटा या हर जो पैकेट है उसकी एनर्जी डिपेंड करती है फ्रीक्वेंसी पे, फ्रीक्वेंसी के डायरेक्टली वेरी करती है। फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होगी तो एनर्जी ज़्यादा होगी, फ्रीक्वेंसी कम होगी तो एनर्जी जो है वो कम होगी। तो यहाँ पे हमारे पास एक वे नज़र आ रही है is equal to H F. H यहाँ पे क्या है, प्लांक्स कांस्टेंट है और इसकी वैल्यू होती है six point six three into ten to minus thirty four joule second. और दिस फंडामेंटल कांस्टेंट जो है is as important in physics as a constant C. जिस तरह से हमारे पास सी की वैल्यू जो है वो बहुत अहमियत की हामिल है, ठीक है। हमें पता है सी जो है स्पीड ऑफ लाइट है और उसकी वैल्यू कांस्टेंट है, बिल्कुल सेम इसी तरह से जो एच है वो भी उतना ही इम्पोर्टेंट है और ये भी फंडामेंटल कांस्टेंट है।
मैक्स प्लांक ने जो है वो नोबेल प्राइज़ रिसीव किया था 1918 में for his discovery of energy quanta. ठीक है, तो ये एज अ शॉर्ट क्वेश्चन है, होप सो आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। अपना ख्याल रखिएगा। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।